बेटा नमस्ति की क्या जरूरत है चुपचा पैर पर पैर करता इस चांद के मैं टुकड़े टुकड़े करके फेग दूँ क्या माजी आप लोगों ने आज तक मुझे ये बात चुपा के रखे कि आपका बेटा टकला है मैं न कहती थी मेरा बेटा चांद के टुकड़ा है ऐसे ना लिप्टो मुझे से लोग नागिन समझेंगे आप काका से कम है क्या उम्र 30 की है दिखते हो 40 के बाते करते हो 50 वाली और बिमारिया 60 वाली आजी सुनते हो कहा मर गए अरे क्या हुआ सुबध़ मुझे आवाज क्यों दे रही हो अच्छा मतलब कि आपका कान ठीक है यहां मेरे कान को क्या होना था अरे आपको कुछ पता भी है कि आज सर्मा जी के घर पे कौन आने वाला है कौन आने वाला है क्यों बताओं दूसरे के घर के बारे में जानने के लिए आप बहुत एक्साइटेड रहते हैं यह आपकी जागता करने की आदत बहुत खराब है अच्छा आप काका से कम है क्या उम्र 30 की है दिखते हो 40 के बाते करते हो 50 वाली और भीमारिया 60 वाली गमाई करते हो 70 वाली खर्चे करते हो 80 साल वालों की तरह और रिस्ते रखते हो 90 साल वालों की तरह और अंदाज का तो पूछो ही मत, महा बोरिंग, कभी लाइफ में रोमांस भी किया है अच्छा, तो तुम ही बतादो रोमांस कैसे करते है अरे-अरे, ऐसे ना लिप्टो मुझसे, लोग नागिन समझेंगे ज़्यादा गुलजार ना बनो, लोग राखी समझेंगे अरे, डार्लिंग, तुम इतनी सुन्दर हो, इस ता मचलब यह थोड़ी कि तुम कुछ भी बोल दोगी अच्छा, सच में? हाँ मेरी सास आई, मेरी सास आई लो, आगे कबाप में हट्टी बहू, बहु रानी नौक रानी क्यों नहीं कहती साफ साफ अरे माजी, नमस्ते नमस्ते अरे बेका, नमस्ते की क्या जरूरत है? चुपचा पैर पढ़ पैर नव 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 अरे माजी, इतना ही पढ़ना लिखना होता तो मेरी साधी यहां थोड़े ही होती फिर किसी और लड़के से होती न? अच्छा, क्या खराबी है मेरी बेटे में? ची, इतना गंदा बच्चा पैदा किया था अस्पताल में आपको नर्सन ने ढाटा नहीं था क्या? सकल भी देखी है इनकी अरे चांद का टुकड़ा है चांद का टुकड़ा मेरा बेटा अच्छा, जी तो करता है इस चांद के में टुकड़े टुकड़े करके फेग दू अच्छा, इतना गाई जैसा पती पा गयी है ना इसलिए तेरी इतनी बोली निकलती है हाँ, तब ही सब गुड़ का गोबर कर रखा है इतना गोबर, इतना गोबर की समढ़दे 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 समताता ही नहीं है अरे मा, छोड़ो भी, अब जाने भी दो ना क्या जाने दे, क्या जाने दे अरे, ये क्या क्या मा जी, आप लोगों ने आज तक मुझसे ये बात छुपा के रखी कि आपका बेटा टकला है हे हे हे, मैं ना कहती थी, मेरा बेटा चांड का टकला है ये बेकान चांड का